नमस्कार, टारगेट विद alok के 8 PM News Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ विवेक मिश्रा। खबरों की शुरुआत करने से पहले एक नज़र अब तक की सुर्खियों पर। वायुसेना का मिग 29 फाइटर जेट क्रैश, पायलट की हालत गंभीर। भारतीय मौसम विभाग के बुलेटिन में पीओके शामिल, विभागाध्यक्ष ने दी जानकारी। खगोल वैज्ञानिकों ने खोजा पृथ्वी का सबसे करीबी ब्लैक होल, 1000 प्रकाश वर्ष की दूरी पर है स्थित। यूनिसेफ ने जारी की लॉस्ट एट होम नाम से रिपोर्ट, 33 मिलियन लोगों का आंतरिक विस्थापन। टीएस तिरुमूर्ति बनाए गए यूएन में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि, 1985 बैच के अधिकारी हैं टीएस तिरुमूर्ति। और अब आइए खबरों को विस्तार से देखते हैं। पंजाब में भारतीय सेना का एक फाइटर प्लेन मिग 29 क्रैश हो गया है। यह घटना सुबह दस बजकर तीस मिनट पर पंजाब के होशियारपुर जिले में हुई। राहत की बात है कि पायलट ने प्लेन क्रैश होने से पहले ही अपनी जान बचा ली थी, लेकिन हालत उनकी गंभीर बताई जा रही है। उन्हें सिविल अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती करा दिया गया है। पुलिस, जिला प्रशासन और वायुसेना के आला अधिकारी मौके पर पहुँच गए हैं। दो इंजन वाले इस विमान ने सन 1977 में उड़ान भरी। इसे सोवियत संघ ने डिजाइन किया था। भारत इस विमान को खरीदने वाला पहला अंतर्राष्ट्रीय ग्राहक था। सन 1980 में इंडियन एयरफोर्स ने 50 से ज़्यादा मिग 29 का ऑर्डर दिया था। भारतीय मौसम विभाग ने अपने वेदर बुलेटिन में अब पहली बार पाकिस्तान के कब्जे वाले पाक अधिकृत कश्मीर को शामिल किया है। मौसम विभाग का यह कदम भारत के इस स्टैंड के लिहाज से महत्वपूर्ण है कि पीओके भारत का एक अभिन्न हिस्सा है। भारतीय मौसम विभाग ने यह कदम तब उठाया जब पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने गिलगित बल्टिस्तान में चुनाव के आदेश दिए हैं। भारतीय मौसम विभाग के डायरेक्टर जनरल मृत्युंजय महापात्रा ने बताया कि भारतीय मौसम विज्ञान पूरे जम्मू कश्मीर और लद्दाख के लिए बुलेटिन जारी करता है और अब हम गिलगित बल्टिस्तान और मुजफ्फराबाद के लिए भी बुलेटिन जारी करेंगे, क्योंकि यह क्षेत्र भारत का एक अभिन्न हिस्सा है। भारतीय मौसम विभाग लंबे समय से पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल के लिए चेतावनियां जारी करता रहा है। मौसम विभाग के अनुसार पीओके के ये शहर भारतीय मौसम विभाग के उत्तर पश्चिम डिवीज़न में आते हैं। उत्तर पश्चिम डिवीज़न में 9 सब डिवीज़न हैं, जिसमें जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, चंडीगढ़, हरियाणा, पंजाब, पूर्वी और पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पूर्वी और पश्चिमी राजस्थान शामिल हैं।
इससे भारत ने पाकिस्तान के कब्जे वाले गिलगित बल्टिस्तान में चुनाव कराए जाने के आदेश का कड़ा विरोध किया था। आपको बताते चलें कि भारतीय मौसम विभाग भारत सरकार के पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के अंतर्गत मौसम प्रेक्षण, मौसम पूर्वानुमान और भूकंप विज्ञान का कार्यभार संभालने वाली सर्वप्रथम एजेंसी है। मौसम विज्ञान विभाग का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। इस विभाग के द्वारा भारत से लेकर अंटार्कटिका भर में सैकड़ों प्रक्षेण स्टेशन चलाए जाते हैं। वर्तमान में मौसम विभाग के महानिदेशक मृत्युंजय महापात्रा हैं। मौसम विज्ञान की स्थापना सर्वप्रथम 1844 पुणे में हुई। 1875 में इसका नाम बदलकर मौसम सर्वेक्षण अनुसंधान रखा गया। हाल ही में यूनिसेफ यानी यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड ने लॉस्ट एट होम नाम से एक प्रतिवेदन जारी किया। इस रिपोर्ट का मानना है कि भारत में प्राकृतिक आपदा, आपसी संघर्ष और हिंसा जैसी वजहों से 33 मिलियन लोगों का आंतरिक रूप से विस्थापन हुआ है। विस्थापितों में अबोध बच्चों सहित कुल 12 मिलियन बच्चे थे। इस रिपोर्ट के अनुसार 2019 में सर्वाधिक आंतरिक विस्थापन भारत में हुआ है। भारत के बाद फिलीपींस, बांग्लादेश और चीन का स्थान प्रमुख है। मध्य पूर्व और उत्तरी पूर्वी तथा उपसहारा अफ्रीका में संघर्ष के कारण सर्वाधिक बच्चों का आंतरिक विस्थापन हुआ। यूनिसेफ यानी यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड या संयुक्त राष्ट्र बाल विकास की स्थापना संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 11 दिसंबर 1946 को की गई थी। पूर्व में इसे संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बाल आपातकालीन कोष यानी United International Children's Emergency Fund कहा जाता था। भले ही अब इसका नाम बदल दिया गया है, परंतु इसके संक्षिप्त नाम यूनिसेफ को बरकरार रखा गया है। पोलैंड के चिकित्सक लुडविक रॉसमन के प्रयासों से इसे स्थापित किया गया। द्वितीय विश्व युद्ध में तबाही झेलने वाले देशों में बच्चों और माताओं को आपातकालीन स्थिति में भोजन और स्वास्थ्य सुविधाएँ उपलब्ध कराने के उद्देश्य से इसे स्थापित किया गया था। उन्नीस सौ तिरपन में विकासशील देशों तक इसे विस्तारित कर अंतर्राष्ट्रीय और आपातकालीन शब्दों को हटा दिया गया। यूनिसेफ का आपूर्ति विभाग कोपेनहेगन में स्थित है और वह एचआईवी, पोषण संबंधी खुराक, आपातकालीन आश्रयों, परिवारों के मिलन और बच्चों व माताओं के लिए टीके एवं एंटी रेट्रोवायरल दवाओं जैसी आवश्यक वस्तुओं के वितरण के लिए प्राथमिकता के रूप में कार्यरत है।
यूनिसेफ को इसके सेवा कार्यक्रमों के लिए वर्ष 1965 में शांति का नोबेल पुरस्कार और बाद में इंदिरा गांधी पुरस्कार और 2006 में प्रिंस ऑफ अस्तूरियस अवार्ड दिया गया। वर्तमान में आवश्यकता है कि सरकारें विस्थापित बच्चों के समक्ष आई समस्याओं को निस्तारित कर इन्हें संरक्षित करने के लिए तत्काल कदम उठाएँ। यूरोपीय खगोल वैज्ञानिकों ने हाल ही में पृथ्वी के सबसे करीब एक नए ब्लैक होल की खोज की है। एक अनुमान के अनुसार यह अब तक ज्ञात पृथ्वी के सबसे करीब का ब्लैक होल है। यूरोपियन सदर्न ऑब्जर्वेटरी के खगोलविद थॉमस रिविनस के अनुसार यह पृथ्वी के तकरीबन 1000 प्रकाश वर्ष की दूरी पर स्थित है। इस दूरी का मतलब है कि इसके आसपास दो तारों को झिलमिलाते हुए देखा जा सकता है। अगर खगोलीय भाषा में बात की जाए तो यह आकाश गंगा में हमारा पड़ोसी है। रिविनस ने बताया कि इससे पहले ज्ञात पृथ्वी का सबसे करीबी ब्लैक होल 3200 प्रकाश वर्ष की दूरी पर था। वैज्ञानिकों के जर्नल एस्ट्रोनॉमी एंड एस्ट्रोफिजिक्स में प्रकाशित एक अध्ययन के मुताबिक इसके आसपास और भी ब्लैक होल के मिलने की संभावना है। आपको बता दें कि ब्लैक होल या कृष्ण विवर इतने अधिक गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र वाले ऐसी खगोलीय वस्तु है जिसके खिंचाव से प्रकाश समेत कुछ भी नहीं बच सकता। ब्लैक होल के चारों ओर स्थित क्षितिज सीमा में वस्तुएँ गिर तो सकती हैं, परंतु बाहर नहीं आ सकती। इस क्षेत्र में भौतिकी का कोई नियम काम नहीं करता। प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है जो मुख्यतः लंबी दूरियों जैसे दो तारों या गैलेक्सीज व ऐसी ही अन्य खगोलीय वस्तुओं के बीच दूरी मापने में प्रयोग की जाती है। एक प्रकाश वर्ष तकरीबन साढ़े नौ हजार अरब किलोमीटर या तिरसठ हजार दो सौ इकतालीस खगोलीय इकाई या शून्य दशमलव तीन शून्य छः छः पारसेक के बराबर होती है। आपको बता दें कि हमारी पृथ्वी का निकटतम तारा प्रॉक्सिमा सेंटेरी और निकटतम गैलेक्सी एंड्रोमेडा गैलेक्सी है। हाल ही में भारत सरकार द्वारा राजनयिक टी एस तिरुमूर्ति को संयुक्त राष्ट्र में अपने अस्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है। यह भारतीय विदेश सेवा के 1985 बैच के अधिकारी हैं। अस्थायी मिशन वह राजनयिक मिशन है जिसमें संयुक्त राष्ट्र के प्रत्येक सदस्य देश द्वारा अपना एक अस्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया जाता है, जिसे संयुक्त राष्ट्र का राजदूत यानी यूएन एम्बेसडर कहा जाता है। अस्थायी सदस्यता को लेकर वियना में एक सम्मेलन हुआ था, जिसे वियना सम्मेलन के नाम से जाना जाता है।
वियना सम्मेलन अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में राज्यों के प्रतिनिधित्व के बारे में बताता है। इसके अनुसार अस्थायी मिशन की एक निश्चित विशेषता होती है। इसके अनुसार जो व्यक्ति अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में प्रतिनिधि के तौर पर भेजा जाएगा, उसे राज्य के प्रतिनिधि के तौर पर देखा जाएगा, यानी उसका निर्णय देश का निर्णय माना जाएगा। 3 दिसंबर 1948 के संयुक्त राष्ट्र महासभा के संकल्प दो सौ सत्तावन के 111वें खंड के अनुसार संयुक्त राष्ट्र में ऐसी अस्थायी मिशनों की उपस्थिति संयुक्त राष्ट्र के उद्देश्यों और सिद्धांतों की प्राप्ति में सहायक है और यह सदस्य राज्यों और सचिवालयों के विभिन्न अंगों के सत्रों के बीच की अवधि में आवश्यक संपर्क बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करते हैं। आपको बताते चलें कि संयुक्त राष्ट्र महासभा संयुक्त राष्ट्र के पाँच मुख्य अंगों में से एक है। इस सभा का हर वर्ष सदस्य देशों के प्रतिनिधियों के साथ सम्मेलन होता है, जिसका मुख्यालय मैनहट्टन द्वीप न्यूयॉर्क संयुक्त राज्य अमेरिका में है। इसमें सदस्य देशों की वर्तमान संख्या एक सौ तिरानवे और इसकी आधिकारिक भाषाएँ अंग्रेजी, चीनी, रूसी, फ्रांसीसी और अरबी हैं। और अब अंत में आइए कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर डालते हैं नज़र, जो आपकी परीक्षाओं के लिहाज से बेहद महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। सीमा सड़क संगठन या बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन यानी बीआरओ ने 7 मई 2020 को अपना 60वां स्थापना दिवस मनाया। आपको बता दें कि बीआरओ की स्थापना 7 मई 1960 को प्रमुख सड़क निर्माण संस्था के रूप में किया गया। रक्षा मंत्रालय के तहत कार्यरत यह संगठन सीमावर्ती क्षेत्रों में सड़क निर्माण और रखरखाव का कार्य करता है ताकि सेना की रणनीतिक आवश्यकताएँ पूरी की जा सकें। डीपीएस नेगी ने श्रम ब्यूरो के नए महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला। इस पदभार के अलावा श्री नेगी श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के वरिष्ठ श्रम एवं रोजगार सलाहकार भी होंगे। आपको बताते चलें कि श्रम ब्यूरो श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के तहत श्रमिकों, रोजगार और खुदरा मुद्रास्फीति से संबंधित आंकड़े जुटाने और उनके विश्लेषण का काम करता है। कोविड 19 महामारी के दौर में वरिष्ठ नागरिकों की देखभाल सुनिश्चित करने के लिए पिरामल फाउंडेशन और नीति आयोग के सहयोगात्मक पहल से दादा दादी और नाना नानी अभियान का शुभारंभ किया गया। इसके तहत असम, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के 25 आकांक्षी जिलों में 29 मिलियन से अधिक वरिष्ठ नागरिकों को कवर किया जाएगा। आपको बता दें कि सामाजिक रूप से पिछड़े और अल्प विकसित जिलों में तेजी से बदलाव लाने के उद्देश्य से 5 जनवरी 2008 से आकांक्षी जिला कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी। पिरामल फाउंडेशन पिरामल समूह की लोकोपकारी शाखा है। पिरामल समूह एक विविध वैश्विक व्यापार समूह है। चीन 2022 तक एक अस्थायी अंतरिक्ष स्टेशन संचालित करने और चंद्रमा पर छह सदस्यीय दल भेजने की योजना के मद्देनज़र 5 मई के हेनान प्रांत में स्थित वेनचांग स्पेस लॉन्च सेंटर से एक अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्ग मार्च 5बी को सफलतापूर्वक लॉन्च किया। इसका उपयोग मुख्य रूप से अंतरिक्ष स्टेशन के मॉड्यूल को लॉन्च करने के लिए किया जाएगा। फिलहाल इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा ये हमको ज़रूर कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।